दोस्तों, आपने लोगों को कहते हुए सुना होगा कि दूध पीने के बाद कटहल बिल्कुल भी नहीं खाना चाहिए या फिर कटहल खाने के बाद दूध बिल्कुल भी नहीं पीना चाहिए। तो अगर ऐसा हम लोग करते हैं, दूध के साथ अगर कटहल खा लेते हैं या कटहल खाने के बाद दूध पी लेते हैं तो क्या होता है? अक्सर होता क्या है, तो ये बहुत नुकसानदेह होता है। यहाँ पे हम लोग जानेंगे, अगर अगर खाने से एक घंटा पहले अगर दूध पिया है, अगर कटहल खाने से पहले एक घंटा पहले दूध पिए हैं तो कटहल का सेवन बिल्कुल नहीं करना चाहिए। कम से कम तीन चार घंटे पहले अगर दूध पिए हैं या कटहल खाए हैं तो इसका सेवन कर सकते हैं। तो होता है ये है कि दूध और कटहल ये दोनों एक साथ मिलते हैं तो रिएक्शन करते हैं, और रिएक्शन इस तरह के करते हैं, यानी ख़तरनाक के रिएक्शन करते हैं, जिससे जहरीला पदार्थ बनता है जो हमारे शरीर के लिए काफ़ी नुकसानदेह होता है। तो इससे कई तरह की परेशानियां हो सकती है आपको, जैसे कटहल के ज़्यादा सेवन से चर्म रोग हो सकता है, जैसे कटहल और दूध ज़्यादा पीने के बाद या फिर दोनों ज़्यादा मात्रा में लेने से क्या होता है, जिससे आपका चर्म रोग हो, हो जाता है, जैसे आपके शरीर में खुजली होगा या फिर जगह जगह मतलब यहाँ दाग हो जाएंगे, तो चर्म रोग होते हैं, या फिर होता है या खाज होता है या खुजली होता है या एक्जिमा या सोराइसिस वगैरह भी होने का खतरा होता है, यानी चर्म रोग ज़्यादा होने का खतरा होता है। तो दूध अगर पीते हैं तो दूध और कटहल बिल्कुल भी एक साथ नहीं खाएं, और एक साथ अगर खाते आ, खाते हैं तो आपको इसका नुकसान झेलना पड़ेगा, या फिर आप इसके बीच में कम से कम तीन से चार घंटे का अंतराल होना चाहिए, गैपिंग होना चाहिए। अगर दूध पी रहे हैं तो कटहल कम से कम तीन से चार घंटे के बाद खाना, या कटहल खाया है तो तीन से चार घंटे के बाद दूध पी सकते हैं, यानी एक से दो घंटे के बाद नहीं करना है। तो इस तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए आज ही चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को दबा दे ताकि नया वीडियो अपलोड हो तो सीधा नोटिफिकेशन आपके पास चला जाए।